हवलदार मेजर पीरु सिंग शेखावजी इनका जन्नमोर 20 में 1918 को राजस्थान के एक विलेज में पीरु सिंग शेखावजी को 1947 में ट्रांसफर कर दिया गया 6 बटालियन और राजपुताना राइफल्स में अब क्या होता है 1948 को जो पाकिस्तान होता है वो एक ओफेंस स्ट्राइक लाउंच कर देता तीछवा सेक्टर में वह एक हिली एरिया होता है वहां बड़े-बड़े पहाड होते हैं वहां पे बैठे रहते हैं पाकिस्तानी अब इसकी जो पीरु सिंग जी की डेल्टा कंपनी ह इसको बहुत बड़ी केज़्वाली चलनी पर जिनकी कमांडर भी वही शहीर हो जाते हैं अब क्या होते हैं वहां से एक बचकर से भागवी फायर आता है तो उसे जब पीरो शिंग शेकावाजी देखते हैं तो उसमें ग्रेंट फेक्कता है जब उसके पर चढ़ाई करते ह सामने एक ग्रेंट फटता उनका एक हिस्ता बुचहरे का घायल हो जाता है तब भी वह एक जैकारा करते हैं राधा राम चंद्र की जै और आगे बढ़ते हैं अपने हाथ से दो पाकिस्तानियों को मारते हैं और तब उन्हीं तब ही उनको दो गोली लगती है वहीं गिरते समय है मरते समय भी शहीद होते समय भी वह अपनी जैप से ग्रेंट निकालते हैं बंकर इंफिक्टों को बंकर